जब रमजान या रोजे हम रखते हैं तो बहुत दफा या जादा तर ऐसा होता है कि हमारी बॉडी के अंदर डेफिशेंसी आना शुरू हो जाती है किसी भी चीज की deficiency हो सकती है, iron की deficiency भी हो सकती है, vitamin B की भी हो सकती है, vitamin D की भी हो सकती है मतलब आप यह समझ लें कि हमारी nutrition जो होती है वो इतनी balanced नहीं रहती है और अगर आपकी body के अंदर पहले ही tendency थी या पहले ही आपकी body deficient थी तो आप सोचें कि थोड़े से रोजे रखने की देर है जैसे 10-12 रोजे रखें, half way भी नहीं गया आप और आपको feel होगा कि नहीं मेरी body जो है वो अब पहले जैसी energetic नहीं है और इसी के साथ साथ हमारी जो sleep होती है वो भी उसका pattern थोड़ा सा change हो जाता है जैसे आजकल यह वो आजकल के रोजों में है जैसे अभी जो रोजे गुजरे उसमें यह हो रहा था कि आपको सोने का time नहीं मिलता नहीं हो रहा था उसके उसकी वजह से सोना जो है यह सोन स्लीप हमारी जो है वो इतनी अच्छी नहीं रह पा रही थी उससे भी डार्क सर्कल्स होते हैं दोनों चीजें होती है एक तो यह होता है कि आपने इबादत भी करनी है जागना भी है और sleep pattern खराब होता है उससे भी पढ़ेंगे और जो nutritional deficiencies होती है जैसे मैंना आप से कहा कि अगर iron deficiency, anemia हो गया है या फिर vitamin B जो है उसकी deficiency हो रही है तो जाहर है डाक सर्कल्स अगर पहले थे तो जादा लगना शुरू हो जाएंगे अगर नहीं थे पहले तो कुछ आपको नजर आना शुरू हो सकते हैं आपको फ्रेग कर देखा नहीं और अए प्राइट पूड होगा इन सब चीजों की वज़ा से प्रॉब्लम होती है कि जो बोडी है वो डिशिंट होती जाती हो जाती है और आपको लग सकता है कि आपकी ड़क सर्कल्स जो हैं उस्यादा हो रहे हैं सिरफ भाट सर्कल्स ज्य एक तो डाक सर्कल्स होते हैं जो के बिल्कुल ब्राउन कलर, ब्राउन पिग्मेंटेशन नजर आती है आपको आल थू आउट या सिर्फ खाली नीचे या साइट के उपर और इनर साइट पे इनर कॉर्नर पे और नीचे और यह आल ओवर ओर अराउंड थी आई भी आपको होती है कि थिन्ंट रूनी की वज़ासे अंदर से आपको छोटे-छोटे आपके जितने ॥वड़ वेशल्स और सब नजर आ रहे मुते हैं और पतली चेन और वलोड वेशल्स के अंदर से नजर आ होते हैं पर एक ह्यूं क्रियेट होता है आपको लगता है यह एर्या डार् ब्लुइश रेडिश यू आता है उसमें ब्राउन कलर नहीं होता ठीक है और एक तीसरी चीज जो होती है वो यह होती है कि संकन आइज होती है जिनको हम हेलो आइज कहते हैं जिनको हम हेलो बने वे लगते हैं जैसे यहां पर आंग अंदर को धसी दी है और अंदर को धसे होने इतनी धसी भी होती है, सौकेट के अंदर आये होती है, कि ऐसा illusion क्रियेट होता है, कि ऐसा लगना शुरू हो जाता है, कि यहाँ पे बहुत बड़े-बड़े dark circles हैं. अचा, मैंने यह तीनों तरह के जो dark circles हैं, वो आपको इसलिए बताए हैं, कि इन तीनों तरह के dark circles के लिए, हमें different products की, different तरह के treatments की, और different applications की ज़रूरत होती है, अगर same applications, application या हर तरह की, मतलब ए, इन सब dark circles के लिए, आप एक तरह की दवाई इस्तमाल करना शुरू कर देंगे, तो उसको इस्तमाल तो कर रहे होंगे, आपको इतना फाइदा निया होगा, ठीक है, अचा, मैं आपको फिर साथ साथ जो है, वो products भी दिखाना शुरू कर दूगी, अभी मैं आपको बताने लेकिए हूँ कि, अगर जो है, brown color की discoloration जादा है, जादा तर आपको brown color नजर आ रहा है, और इतनी जादा thin skin नहीं है, इतने जादा vessels नजर नहीं आ रहे हैं, तो फिर आपने क्या करना है, इसके अंदर बहुत अच्छा है, ये intensive whitening cream है, बिल्कुल irritate नहीं करती है, और आप ये जो around eye area है, उसकी जो delicate skin है, उसके उपर इसको apply कर सकते हैं, जादा बेतर तो यही है, कि दिन में एक ही दफार रात को सोने से पहले, इसको apply किया जाए, दिन में apply ना करें, ठीक है, लेकिन इसके साथ मैं आपको एक और eye serum दिखाने लगी हूँ, ये देखें, ये वाला eye serum है, ये eye serum जो है, ये क्या करता है, ये आपकी fine lines और आपकी जो dry skin होती है नीचे लोड लिट के उपर, ये उसको बेतर करता है, anti-aging and anti-oxidant effect देता है, तो ऐसा भी कर सकते हैं, कि सिरम को सुभा के वक्त लगाएं, और इसके इलावा, जो आपकी cream है ये वाली, ये आप रात में यूज़ कर लिए, ठीक है, अब हम आजाते हैं, कि इसमें डाक सर्कुल में, वाइटमिन C के प्रेपरेशन, जो के पूरी डाक ब्राउन पिग्मेंट होती है, जिसमें बैसल भी इतने नजर भी आरे हैं, और उसके इलावा, जो है, वो संकन आइस भी इतनी नहीं है, लेकिन डाक कलर की पिग्मेंटेशन, ब्राउन कलर की पिग्मेंटेशन है, उसमें वाइटमिन C जो है, वो बहुत अच्छा काम करता है, आप वाइटमिन C को अलेदा भी यूज़ कर सकते हैं, और इसके साथ भी उसकिया जा सकता है, ठीक है, मैं आपको दो डिफरेंट स्ट्रेंट्स दिखा रही हूँ, देखें, ये वाइटमिन C सरम जो है, ये 5% वाला है, और पिर ये वाला वाइटमिन C सरम जो है, ये 25% वाला है, ठीक है, अगर तो बहुत ज़्यादा डार्क सरकल्स हैं, तो आप ये कर सकते हैं, कि आप राइट वे जो है, वो हाइर स्ट्रेंट वाला सरम जो है, वो स्टार्ट कर दें, इसको आप दिन में दो दफा लगा सकते हैं, सुभा भी और रात भी, अगर जो है, वो आपके मॉडरेट या माइल्ड डार्क सरकल्स हैं, तो फिर आप लोर स्ट्रेंथ से स्टार्ट कर सकते हैं, और जरूरत पढ़ने पे जो है, वो हाइर स्ट्रेंथ पे जा सकते हैं, ठीक है, अच्छा, ये थोड़ा सा तिंगलिंग एफेक्ट या थोड़ा सा जैसे हल्की सी तिंगलिंग या हल्की सी इरिटेशन होती है, वो आपको दे सकते हैं, क्योंकि प्योर फॉर फॉर्म ऑफ लेकिन उसमें घबरानी की जरूरत नहीं होती है, वो खुदी से जो है, वो आपकी स्किन जो है आईसता यूस्टू हो जाती है, और पर आपको इशु नहीं होता है, इस तॉपिक जिस पर बात चल रही है, उसमें मैं आपको ये भी बताती चलू हूँ कि हम इस वकत चाहरे हैं, फेस्बुक पे और साइमल्टेनियसली हम लाइख चाहरे हैं यूटूब लेकिन आप फेस्बुक पे डारेक्ट वेस्टिन नहीं हूँ सकेंगे, आपको यूटूब पर आना पड़ेगा और वहां पर आप अपनी क्वेरी अपने क्वेस्टिन्स रहें हो कर सकत अच्छा, यह मैंने आपको दिखाया है, अब आप आप आते हैं के और तरह के भी वाइटमिन सी सरम्स हैं, जैसे मैं आपको एक और यह वाला वाइटमिन सी सरम जो है वो दिखा रही हूँ, यह भी बहुत अच्छा है जिलोगों की तोड़ी एजर्ट स्किन है, जिलोगों तो यह भी आपको आपको चार तरह के फोर डिफरेंट्स जो है वो इस ट्रैंट्स और फोर डिफरेंट्ट फॉर्मुलीशन और वाइटमिन सी जो है वो दिखायं ठीक है, अब हम आचाते हैं के अगर जो है हम अगर जो है हम कॉम्बिनेशन में यूज करना चाहते हैं करती है तो यह डेफिनेटी जो है वो आइस के राउंड लगाने के लिए बहुत अच्छा है अकर आपकी स्किन जो है वो थोड़ी एजर यह तोड़ी ड्राइसाइड पर है मिचोर स्किन है और हम एंटी पिगमेंटरी यानि के लुटा थायोन और वाइकमिन सी दोनों देना एक रसे हारे अंकिन देन, और अंटी उक्सचिडान, एंटी एंटी उपिगमेंटरी घो गIT अच्छा कॉंब अच्छा uh तीके अचा बहुत अच्छा कॉठी तेम्धर मेंग connect discussion के अच्रा में कि ए व्याग सांटी हो और बहुत पतली हो जाग से उसे उसके उत-और बाग अ और बहुत क्रिंकली साथ एक्टार होता है और वो देफिनेटी अच्छी नहीं लगती है और लोग कंप्लें करते हैं कि यहां पर लगाई नहीं सकती हूं यहां पर कुछ भी लिगाती हूं तो सारा मेकप पाउडर सब कुछ अंदर ही चला जाता है और क्रैक्स बने वे नजर इतनी पतली स्किन है तो जब उसको कुछन मिलेका तो वो थोड़ी सी मोटी हो जाएगी तो थोड़ी थिकनेस आजाएगी और उसके इलाबा पॉलिजन जो है वो मॉइस्चर हाइडरेशन और फाइन लाइन उन सब पे काम करेगा एंटी एजिंग एफेक्क देगा तो आप देखेंगे कि यह विली स्किन बहुत जल्दी आपको रिस्टोर्ड और बहुत बेतर मैसुस होगी ठीक है तो यह बेसिकली क्वालेजन का सेरम है अचा उसके बाद मैं आपको दिखाने लगी हूँ एक ग्रीम जो के है वाइटमिन के की क्रीम जिन लोगों की पतली स्किन हो सकते क्युंकि उसके अन्दर से इतना शेर आरह सोता है कि आपको लगता कि डिश बहुत जाता है और अपदो थी को लेग बहुत जाता है और आप वेस को देखें तो पहुत ही प्रमीन पोले एंडिया आपको नजरारही होते हैं तो उसमें हम साहर में वाइटमिन के रहीत कि सब्सक्राइब एक नीयिते डालर बच्राइब रेखर एक बच्छार नजर रह ओते हैं तो इसमear Bowl 2nd कि बहुत बेदर हो जाता है और आपको अपयरेंट होना शुरूग जाता है चाब नाप pursue under the dark circles यो है अपकाम अप्रेंट है अपकाम नजर आते है अच्छा जो वाइटमिन के है यह बेसिकली बहुत अच्छा healing agent भी होता है तो आप इसको in combination किसी भी चीज के साथ दे सकते हैं मैं वाइटमिन के को इसके साथ भी दे सकती हूं मैं वाइटमिन के को यह वाइटमिन से के साथ गाते हूं मैं से को जो मैं चो आप गुशू को एक उलावा ट можете जाते हैं कि लुड़ाधा योलिंवन लुटा वाइनिदी वाईमिन के कार थी किसी कि वी कॉम्बनेशन धना जा सकता है हुआ है ठीक है अचा अब जाती है को अचा जाती है वन similarly है अईस जो है वो जैसे अंदर को धसीवी हेलो आईस होती है वजो सुझेशनों होता है, यसा हुटी पूपर लाइनर को भी होती, मैं झान को च्छोप अंदर को धसी और डार्क लगेगे वह हमने नहीं करना ठीक है जिनकी ऐसी आईज हैं हुड़िड आईज हैं अंदर को धसी दी है लो आईज है और इसके इलावा जो है वह बहुत जादा डार्क सिर्कल्स हैं उपर की साइट पर तो हम कहते हैं कि आप यहां पर आई लिट के आपने लाइनर यूज नहीं करना तो फिर वो क्या यूज करें उसके लिए जैसे अच्छा सा मस्कारा होता है जैसे भी मैं आपको मस्कारा दिखा रही थी तो आपकी अपनी लैशेस अधर अच्छी होंगी और आप अच्छी का मस्कारा लगाएंगे तो आंग बहुत खु हो जाती है नाच्रली और या पिर पुछ लोगों की हमेशा से ही काम होती है उसमें आपने क्या करना है जैसे यह मैं आपको दिखा रही हूँ यह बहुत अच्छी मेंडिसन है इसको यूज करके आप नाच्रली अपनी लैशेस को थिक भी कर सकते हैं और लंबा भी लेंथ जब थिकनेस और लेंथ होगी तो पिस आपको एक अच्छा मस्कारा ही चाहिए और फिर आपकी आँख जो है वह आपको छोटी लगने की बजाए खुली भी लगे की चब आप उसके पर मस्कारा यूज करेंगे एक तो मैंने आपको यह दिखा दिया और एक और मैं आपको नहीं जो है वह आइड़ा कंझा करा कर आपक है तो जितना आप न के एपर् टी करों तो अच्छा है करने हैफ जितना तो अम आप इप्स जितना पे अपने अब्रों के थार को रहने देनेगे पिनामक्ज लुटarin उतारेंग मैं ईत्ना ही नाच्छार को लाट लग जाते है आपको लगा सकते हैं और लाश के इलावा प्ली आप छिड़ा सकते हैं जब आप के आइपरोज जो है वह अच्छे हुंगे बिंटर होंगे और आपकी लेश्चेस बेटर होंगी तो आपको अपर नीचे जादा चीजे नहीं लगानी पड़ेंगी आप सिर्फ खाली जो है व पाक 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 पाफ फेस लग़ागा फ्रेश लुकाएगी और एक अवेकन लुकाएगी यह लगगगा कि बहुत एसी आखें हैं अंदर को गई हैं और बहुत ही जाता जो एसे लग़ा जैसे आप स्लीपी हैं और फ्रेश लगे तो यह मैं आपको कुछ प्रोड़क्स दिखा कुछी आसा나fun wray कोफी कोफी जो है है और इसके बाद बढ़ने लै कारफी जो है अंते साथ आप के पास है और उसमें थोड़ा सा पानी घगा ले उसको चुछ तेर के लिए छोड़ें उसको थोड़ दे थें जब आप उसको उतारें ।शацион के लिए धी नच है कि आपको आपके dark circles पहले से comfy होंगे कॉफी के अंदर मज़दार बात ये है कि कॉफी जो है वो anti-oxidant भी होती है क्योंकि वो anti-oxidant होती है, rich in anti-oxidants होती है तो अगर आपकी skin जो है वो mature है और थोड़ fine lines है तो उसको भी थोड़ा सा बेंदर कर जाएगी ठीक है आप जब ये लगाएं, जैसे मैंने आपको कॉफी लगाने के कॉफी का मास्क लगाने के लिए कहा है जब आप इसको लगा लें और लगाने के बाद उतार लें तो उतारने के बाद आपने moisturize जरूर करना है skin को तके आपके यहां वाली scale ळे आपको dry न फिलो, सकेल न बने dry न फिलो तो मैने अब आपको कुछ medicines भी बता दी है पिर मैने आपको घर में और क्या यूस कर सकते हैं जो कि है खोड़ा हो सकते हैं वो भी मैने आपको बता दी है अब हम आजाते हैं कि आप सब कुछ कर लेते हैं लेकिन डार्क जर्कल्स रहें वो improvement शोन नहीं करते तो क्या करना है फिर आप में आना है हमारे पास clinic पे जब आप clinic में आएंगे तो हमारे पास different तरह के clinical procedures रहें वो available होते हैं मैं हमेशा पेशेंट मेरे पास आता है कॉंसलेशन के लिए तब ही बात पोलती हूँ अभी भी आपको लाइब सेशन में भी कहूंगी कि स्टार्ट हमें करना चाहिए बेसिक चीज से पहले स्टेप पे जाएं अगर जरूरत पड़े तो सेकिंड पर जाएं और अगर जरूरत करेंगे ताके आपको ज़्यारी जर्ट बेल सके अगर तो बहुत ज़्यादा पिग्मेंट होती है तो हम वाइटनिंग पील को यूज करते हैं और उससे बहुत अच्छा एपेक्ट आता है अगर सिन बहुत ज़्यादा थेन होती है तो उसके अदर हम सर्म इंफूशन उनक से कástico हैं उसके एलावा जो हे वहां क्या उसको ख़गा सकते हैं शो के एंदर को अधरी हो ती हैं जो आजके अधर किया होती है कि है उसके अंधर हम साहते Фाथ में मीजोघों दे लिए सकते होते आपने उसके उपर वाइपनिंग पी करनी है या जो आएगा अपने का बॉक्सी तरपी करनी है वो हमें देख के पीरी रिसाइट करना वड़ता है